आप में से बहुत सारे users ने ये सोचा होगा कि अगर हमें free में web hosting already कहीं से मिल जाता है बहुत सारे companies हैं जो provide करते हैं even lifetime के लिए भी तो खामा खाँ पैसे क्यों खर्चे जब चीज फ्री में available हो रहा है हमारा सारा काम बन जा रहा है आपके according तो खामा खाम किसी company को 49, 59, 79 या 100 रपे पर मन्थ या साल का जो उनका charges है वो क्यों pay करें क्या कोई differences है क्या इन दोनों में क्या advantages है free वाले के और क्या disadvantages है जो आपको नहीं पता सेम चीज यहाँ भी अगर आप पैसे खर्च रहे हो तो क्या advantages है क्या disadvantages है इस तरफ हम इन सारे points को इस वीडियो के अंदर discuss करेंगे यहाँ पर मैं आपको personal experience और साथ में with proof दिखाऊंगा क्या क्या चीजे आपको face करनी पड़ सकती है तो ये वीडियो हर उस person के लिए काफी important है जो IT industry में है या फिर भले ही आप student हो लेकिन आप programming, html वगरा या कुछ भी website से related आप पढ़ते हो तो आपके लिए ये जानना बहुत जरूरी है ताकि आपको future में कोई problem ना हो तो without wasting any time directly हम लोग jump करते हैं practical की तरफ वीडियो को start करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे new हैं तो subscribe करें bell icon को click करके all notification को on करें ताकि आपको latest videos की notification मिलती रहे तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे free web hosting की एक company है 000 यानि की 000 web host अगर आप इनकी website पे जाओ तो actually आप lifetime तक free hosting यहाँ पे use कर सकते हो मैंने इसके उपर already video बनाया है कि आप free में अपने website को online ला सकते हो description में link available है आप देख करके सीख सकते हो हाला कि अब इनका interface थोड़ा बदल चुका है तो मैं एक और video बना दूँगा मैंने और भी काफी सारे use की हैं बट आज हम ज़रा web hosting के बारे में बात करते है 000 web host के बारे में चीक है यह आपको free of cost service प्रोवाइड करते हैं बट सापको get started या फिर sign in पर click करके gmail के थूर login करके account बनाओ website को host करो बड़ा simple लगता है देखने में और है भी actually simple बट drawback क्या है अब free में कोई चीज मुझे मेल रही है सबसे ज़ादा खराब बात यह है कि देखो student यहाँ पर क्या करते हैं वो अपने school college के project को online लेकर के आते हैं यह उनकी सबसे बड़ी गलती होती है जो उन्हें पता नहीं होता free hosting आपको क्या drawbacks देते हैं यह directly आपको कभी भी नहीं बताते और यह मैं नहीं कहा रहा हूँ मैं आपको directly proof दिखाता हूँ Google पर जाकर के अगर आप लिखोगे 000 web host website sleeping इनका खुद का एक article है आप इसको open करे at the same time google images को open करे बहुत सारे images है जो आपको properly visible हो किसी भी एक के उपर क्लिक करें ताकि आप उसे actually read out कर सके तो मैंने एक image के उपर क्लिक किया 24 hours में से एक घंटे के लिए आपकी website sleeping mode पे रहेगी यह याद रखे free hosting के अंदर और especially मैं consider कर रहा हूँ web host को क्योंकि लोग इसी को जादा यूज करते हैं exact ऐसा ही interface आएगा जब आपकी website को एक खोलेगा लिखके आएगा website temporary sleeping यह कब होगा आपको नहीं पता 24 घंटे में एक घंटे के लिए just imagine आप school college का project teachers को show कर रहे हो और उस time पे आपका project ना दिख करके कुछ ऐसा interface दिखे college के project 300 marks के होते हैं जो कि आपको 80 to 85 percentage provide करते हैं वो आपका चला जाएगा यह एक बहुत बड़ा drawback है क्या proof है कि यह photo original है मैं क्या करता है आप यहां से back जा रहा हूँ और इनके article को read करके आपको दिखाता हूँ sleeping mode वाला जो मैं कह रहा हूँ यह correct है क्या तो यहां पर आप देख रहे हो ना यह आप read out कर सकते हो similarly और भी है यहां पर आपको kora के article मिल जाएंगे बहुत सारे मिल जाएंगे तो यह website आपकी sleeping mode पे जाएगी यह देख रहे हो यह details है तो यह professional चीज नहीं है personal काम के लिए चाहिए देखने के लिए कि website ऐसा आता है तो आपने किसी की tutorial भी देखी है तो वो आपको new gmail पे create करके बताते हैं तो यह एक बहुत बड़ा risk हो सकता है आपके account के साथ दूसरी चीज जो मैंने हमेशा face की है आपको एक email दिखाता हूँ मैं यह email है इनकी तरफ से clients.000webhost.com आपका domain name और कभी भी आपको कुछ काम नहीं करो आपको फाइल अपलोड करो अचानक से email देदेगा आपने कुछ abusive यहाँ पर किया है यह किया है वो किया है कुछ भी करके आपका account जबरदस्ती suspend कर दिया जाएगा अब जो margin को लिख लो कभी आपका account वापस नहीं मिलेगा और सीखने के time पे मेरे भी 10-15 account बैन किये है इ जो कि आपके Gmail के ऊपर खुलते हैं और दुबारा आप उस email से account create नहीं कर सकते तो आपकी website अगर कोई खोलेगा आपके website से spend हो चुकी है लिख करके आएगा website is no longer available और उलटा आपको ही blame किया जाएगा the author have deleted this site देख रहे हो तो यह चीज़ अब स्क्रॉल करने के बाद यह sleeping mode तो जाएगा ही जाएगा और कभी न कभी account भी बन तो होगा ही होगा अगर नहीं होता है sleeping mode तो पूरा compulsory है तो यह कुछ limitation आपको देते हैं अब वो limitations क्या है क्या वो आपके लिए suitable है तो school college के project के लिए तो यह बिलकुल ही suitable नहीं है और real life website के लिए तो बिलकुल भी नहीं तो ऐसा interface तो मैं बिलकुल दिखाना नहीं चाहूंगा और नहीं मैं ऐसा कुछ promotional URL या अजीब सा URL दिखाना चाहूंगा apart from that मैं चाहूंगा कि मेरा खुद का एक domain name हो right तो यह भी मैंने आपको कल की वीडियो में सिखाया था तो यह suitable नहीं रहेगा still अगर आप इसको opt करते ह तो देखो आपको क्या मिलता है नीचे आप इसमें सारी चीज़े create कर सकते हो जर आप इसमें नीचे scroll करोगे ना तो यह इनका pricing plan है मेरा personal point of view बता रहा हूं मैं आपको आप भी share करें आपने ये चीज़े face की है या नहीं web host काफी ज़ादा slow है यहां पे अगर आप देखोग नहीं होती compressed नहीं होती तो यह एक problem आता है bandwidth limited है 3GB की तो अगर आप real life का project host कर रहे और कुछ ज्यादा ही लोग आ जाएंगे तो यह आपका use हो जाएगा in short आप बस इतना समझे लो जब भी कोई एक visitor आपकी website पर आएगा तो वो कुछ space consume करेगा तो आपके पास इतनी limitation है आप create नहीं कर सकते कोई भी problem आएगा आप किसी को contact नहीं कर सकते कोई domain name आपको free नहीं मिलता इसे लिए वो promotion करते हैं अपनी कोई backup नहीं है website hack हो जाए delete हो जाए कुछ नहीं मिलेगा अगर यह suitable आपको लगता है तो ठीक है अब एक चीज है कि maximum लोग इसके साथ suitable होते हैं अब एक चीज यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ एक English का एक कहावत है if you are not paying for a product then you are the product अब इसका क्या meaning है अगर आप किसी चीज के लिए पैसे नहीं खर्च रहे हो आप किसी product के लिए पैसे नहीं खर्च रहे हो तो आप ही product हो और आप से वो company पैसे कमा रही है example के लिए facebook आप free में use करते हो यह आपको लगता है लेकिन facebook का owner बहुत जादा पैसे कमाता है कैसे आप scroll करते करते facebook में एक article आता है आपके सामने कभी या कोई post आती है नीचे लिखा होता है sponsored तो आप यहां पर product हो if you are not paying for a product then you are the product ठीक है कभी आपने सोचा है कि आपके gmail के ऊपर यह खामखाई spam mails कहां से आते हैं आपका loan approved हो गया hair loss treatment doctor यह coca cola वगएरा वगएरा इतने की lottery लग गई है कहां से यह आपके email addresses लाते हैं मैं यह नहीं कहारा web hosting वाले उसको देते हैं मैं यह कहना चाहता हूं जितने आपके free services होते हैं जितने भी किसी भी type के हो यह companies आपके emails and details को use करती है marketing के लिए और कहने के जरूरत नहीं है data हर बार leak होता है company sold out भी कर सकती है और बड़े बड़े companies कर भी देते हैं आपका data आगे sale जिससे फिर आपको ऐसे emails देखने को मिलते हैं औ इस तरफ domain research.com पे यह आपको domain and web hosting के services provide करते हैं तो अगर एक पल के लिए मैं यहाँ पे मान भी लो कि यहाँ पे आप देख सकते हो यह paid plans भी आपको देते हैं बट इनका free वाला ही इतना slow है तो कोई paid खरीजना चाहेगा क्या बट फिर भी हम comparison कर लेते हैं इनका पहला वाला plan तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ unlimited वाले की चीज़ों का हम opt करेंगे हम इसको comparison करने लगे हैं इस वाले के साथ ठीक है personal वाले के साथ आप चाहे तो दूसरे वाले को रख लो बट price थोड़ा सा exceed कर जाएगा इसमें आप एक website host कर सकते हो और इसके अंदर भी आप एक website host क कर सकते हो इसमें आपको storage कितनी मिलती है 30 GB की मिलती है और यहाँ पर आपको storage मिलती है SSD जो की fast है unlimited जितना use करना है कर लो यहाँ पर एक email account create कर सकते हो और यहाँ पर जितने merge email account create कर सकते हो even इनका यह वाला plan भी है जो कि आपको 800 रुपए के आस पास पढ़ जाता है यह भी का यहाँ पर अगर आप आकर के देखो तो यहाँ भी आपको domain name free में नहीं मिलेगा light speed वो वहाँ भी है wordpress के लिए वहाँ भी है cloud flare protection यहाँ mentioned नहीं है इस वाले में but आप actually cloud flare की official website पर जा करके उसको free में apply कर सकते हो और आपको वहाँ वाला जो आपको यह लोग दे रहे हैं वो एक FTP account एक यह एक MySQL database वगरा वगरा यहाँ पर वो सारी चीज़े unlimited आपको मिलेंगी क्योंकि मैं already इनके service यूज करता हूँ आप जानते हैं मेरी पिछले वीडियो के according दो subdomain create कर सकते हो और यहाँ पर आप काफी सारे create कर सकते हो तो यह आपका एक detail है दूसरी चीज यहाँ पर अगर आप free वाले में किसी reason से आप bandwidth exceed कर दो जादा use कर लो तो आपका account suspend कर दिया जाएगा मैंने example तो आपको दिखाई दिया है इस case में ऐसा नहीं होता इनकेस अगर आप किसी और company के साथ हो domain research के इलावा किसी और पर हो तो वो आपका account terminate करते हैं लेकिन जब आप support से email में बात करते हो तो वो reset करके आपकी service को वापस दे देते हैं जो कि free वाले में आपको देखने को नहीं मिलता कोई SSL certificate आपको free नहीं मिलने वाला यहां पे यानि कि STTPS connection कोई free नहीं मिलेगा webhost में जो कि आप यहां देख सकते हो आपको free मिलेगा अगर यहां mention नहीं दिखता नहीं मिलता है जिसके थ्रूँ आप अपने website को rank करा लो बट अगर हम domain racer की बात करें तो premium SEO tool आपको free मिलता है जिसकी market cost है आपकी $49 per month इवन इनके highest plan की अगर हम बात करें तो भी आपको सिर्फ 200 GB की space मिलेगी $3.99 per month है तो अगर मैं calculator में जा करके 3.99 multiply by 12 करू तो 47.88 dollar का मेर करके 47.88 dollar अगर मैंने लिखा तो मेरा खर्चा इतना पढ़ने वाला है tax इसमें अलग से जुड़ेगा इतना खर्चा pay करने के बाद भी आपको 200 website ही host कर सकते हो आप यह आप ध्यान में रखे सिर्फ 200 website और सब में limitations आपकी यहाँ पर देखने को आपको मिलेंगी लेकिन यहा आपकी चीज़े होती है यहां सारा कुछ webhost के control में है और यहां सारा कुछ आपके control में होगा आपके cpanel के अंदर तो यह एक advantage होता है free web hosting का overpaid web hosting पे यहाँ पर अपने domain को link कर सकते हो तो अगर आप cyberwarriors.xyz.com.in.ya वो जो भी आप select करते हो तो आप actually अपनी चीज़ों को host कर सकते हो एक proper name के साथ जो कि यहां पर नहीं होता तो कुछ यही differences होते हैं मैंने आपको with proof दिखा दिया है दोनों में differences क्या होते हैं सिर्फ सीखने के लिए करना है यह वाला कर लो कोई problem नहीं है लेकिन real life के project के लिए school college के लिए भले ही domain racer के सबसे सस्ते वाले plan पर चले जान and comment में अपना feedback जरूर दे चैनल पर नहीं है तो subscribe करें बैल आइकन को click करके all notification को on करें ताकि आपको latest videos की notification मिलती रहे मैं मिलता है आपसे अगली video में thanks for watching guys